हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। तो दोस्तों, आज हम एक्सेल में जानेंगे कि मान लीजिए आप कोई डेटा तैयार करते हैं और गलती से आपके कई नाम एक से अधिक बार हो जाए तो आप उनको रिमूव कैसे करेंगे। तो चलिए सिंपली सा डाटा बना करके एक हम सिंपल सा दिखाते हैं आप लोगों को। तो मैंने मान लीजिए अपना एक्सेल ओपन किया और ओपन करने के बाद देखिए ऑलरेडी हम पहले से इसमें कुछ नेम, स्टूडेंट के नेम मान लीजिए लिख रही हैं और उनकी सब्जेक्ट डाल दिए हैं। अब इसमें देखिए मान लीजिए हम रवि वर्मा नाम को जो एक व्यक्ति है वो हिंदी इसकी सब्जेक्ट हमने डाल दी है, ये सोहन इसी तरह मैथ डाल दिया, अजय हमने इंग्लिश डाल दिया है। अब इसमें हमारे जो नाम हैं वो कुछ नाम हमारे एक से अधिक बार हो गए हैं और उनकी सब्जेक्ट भी देखिए एक से अधिक बार हो गई हैं। अब हमें ये जो एक से जो ज़्यादा बार यानी एक्स्ट्रा नाम जो हमारे लिख गए हैं और एक्स्ट्रा जो सब्जेक्ट लिख गए हैं उनको हमको रिमूव करना है। तो हम कैसे रिमूव करें जिससे मेरा डाटा भी इधर उधर ना हो और गड़बड़ ना हो, यानी और आपका डेटा जो बिल्कुल सही हो जाए और नाम भी आपके रिमूव हो जाए। तो इस कैसे आप इसको सही करेंगे, तो चलिए हम आपको सिंपली बताते हैं कैसे आपको करना है। यदि आप मान लीजिए चंदन नाम का एक जो व्यक्ति है, इनकी सब्जेक्ट Computer है। इसके बाद देखिए यहाँ पर भी चंदन लिखा हुआ है और यहाँ पे भी सब्जेक्ट Computer है। अब हमको मान लीजिए चंदन नाम का जो व्यक्ति है उसका नाम हटाना है एंड उसकी सब्जेक्ट हटानी है। तो ऐसे अगर हम यहाँ से डिलीट करते हैं इसको सेलेक्ट करके मान लीजिए, तो क्या होगा, डिलीट तो यह हो जाएगा, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी जो एक रो खाली हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, आप लोग रो अगर आपकी एक्स्ट्रा खाली हो गई है तो आप उसको नीचे का जो डेटा है उसको रिमूव करके ऊपर ले जाएंगे, तो इससे आपका समय काफ़ी बर्बाद हो जाएगा। और ऐसे ही जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमारा एक अजय नाम का व्यक्ति है, ये देखिए यहाँ पर अजय नाम का व्यक्ति है, इसकी इंग्लिश सब्जेक्ट है, यहाँ भी अजय इंग्लिश है। अगर हम यहाँ से अजय को हटाते हैं तो बीच में एक रो खाली हो गई। उसके बाद आपको डेटा को इधर अगर ड्रैग करते हुए या कट करके आप ले जाएंगे तब भी आपका समय काफ़ी लगेगा। तो हम आपको एक सिंपली तरीका बताते हैं जिससे आपके जो भी नाम डबल हैं वो आपके सारे के सारे रिमूव भी हो जाएंगे और आपका डेटा बिल्कुल एकदम फ्रेश सही हो जाएगा। तो इसके लिए कैसे हम करेंगे, तो सिंपली आपको उस पूरे डेटा को सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आपको हटाना है, यानी रिमूव करना है जो एक्स्ट्रा नाम है। तो हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद डेटा मेनू पे जाना है आपको और यहाँ पे देखिए सिंपली लिखा है रिमूव अब डुप्लीकेट, ये सिंपल आपके सामने लिखा है कि रिमूव डुप्लीकेट, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद रिमूव डुप्लीकेट का डायलॉग बॉक्स हमारे पास आ गया है। अब इस डायलॉग बॉक्स में देखना है कि आप कौन सा कॉलम रिमूव करना चाहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑलरेडी हम जो कॉलम की रेंज लिए हैं वो तीन कॉलमों की रेंज लिए हैं, यानी G column, H column and I column. लेकिन हमें रिमूव करना है केवल किस कॉलम से रिमूव करना है, जी कॉलम रिमूव करना है एंड I column remove करना है। एच कॉलम से हमें कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे देखिए हमारे सेलेक्ट ऑलरेडी तीनों कॉलम है, यानी जी कॉलम भी सेलेक्ट है मेरा, एच कॉलम भी सेलेक्ट है, आई कॉलम भी सेलेक्ट है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एच कॉलम से कुछ नहीं करना, तो एच कॉलम से आपको यहाँ पे जो भी टिक है यानी जो भी यहाँ पे चेक है उसको अनचेक कर देना है इससे। इसके बाद आपको ओके कर देना है और ओके कर दीजिए। देखिए जैसे ही हमने ओके किया, देखिए जो भी हमने बॉर्डर लगा रखा था वो भी हट गया और जो भी हमारे नाम एक से अधिक बार थे वो देखिए ऑटोमेटिक रिमूव हो गए। इससे क्या होता है, आप लोग नया नाम यहाँ से आराम से फिल कर सकते हैं, आपको बीच में कोई एडिटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये काम आपका जो घंटों का काम है वो मिनटों में हो सकता है फ्रेंड्स। तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ नॉलेज बढ़ा हो, आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, गुड बाय।